तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर टॉर्च आप जलाते हैं, टॉर्च को ऑन करते हैं कुछ इस प्रकार से, तो अगर आप अपने टॉर्च को ऑन करते हैं तो जो इसका ये आपको रोशनी देखने को मिलता है, इसे आप हाई लो यानी कि कम और ज़्यादा करना चाहते हैं तो कैसे आप कर सकते हैं। अगर आपका ये रोशनी कम हो जाएगा तो आपको पता है कि कितना आपका यहाँ पे बैटरी बचेगा और आपका जो मोबाइल फ़ोन होगा वो यहाँ पे जल्दी से गर्म नहीं होगा। तो आप यहाँ पे अपने टॉर्च जो जलाते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर फ्लैश लाइट आप ऑन करते हैं, उसका जो यहाँ पे आपको लाइट देखने को मिलता है उसे आप यहाँ पे हाई करना चाहते हैं या आप लो में जलाना चाहते हैं तो कैसे आप इसका लाइट में परिवर्तन कर सकते हैं, वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना टॉर्च यहां से आपको ओपन करना है। जैसे यहाँ पे देखने को मिलेगा हमारे मोबाइल फोन के अंदर ये टॉर्च है और आप यहाँ से ऑन करते हैं और यहाँ से आप इसे ऑफ कर देते हैं और यहाँ से आपका टॉर्च का जो लाइट है वो यहाँ पे कम और ज़्यादा नहीं होता है। तो आपको इस पे लॉन्ग प्रेस करना है, आपको यहाँ इस तरह से लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ से आप अपना टॉर्च ऑन कर सकते हैं। ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ब्राइटनेस लेवल का ऑप्शन, यानी कि आप अपनी टॉर्च को पांच लेवल तक हाई कर सकते हैं। तो जैसे हम आपको दिखाते हैं, इस यहाँ पे इतना कर देंगे तो आपका यहाँ पे जो लाइट होगा वो यहाँ पे और भी हाई हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप लेवल वन पे कर देंगे तो आपका जो लाइट होगा कुछ इस तरह से कम हो जाएगा। तो जगह अगर आप यहाँ पे अपने यहाँ पे टॉर्च का आप लेवल यहाँ पे आप कम कर देते हैं, अपने टॉर्च का क्वालिटी आप यहाँ पे कम कर देते हैं, जो यहाँ पे आपको लाइट देखने को मिलता है, जैसे हम आपको दिखाते हैं, यहाँ से आप इस लाइट को आप कम कर देते हैं तो कम करने से क्या होगा कि आपका बैटरी भी बचेगा, बैटरी बचने के बाद आपका मोबाइल फोन गर्म भी नहीं होगा। तो ऐसे आप आपके मोबाइल फोन का बैटरी भी चलेगा और आपके टॉर्च का जो यहाँ पे लाइट है वो भी कम हो जाएगा। तो ऐसे आप इसे कम और ज़्यादा कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन के अंदर। और उसके बाद यहाँ से आपको डन कर देना है। जैसे आप डन कर देंगे, अब आपका टॉर्च या जब भी आप जलाएंगे तो वो उतने ही लेवल में जलेगा जितना आप यहाँ पे सेट करेंगे। अब बात करते हैं, अगर आपके मोबाइल फोन के अंदर इस तरह से लॉन्ग प्रेस करने से आपको यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल देखने को नहीं मिलता है तो कैसे आपको देखने को मिलेगा, आपको कैसे मिलेगा, इसके लिए आपको आना है अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में आएंगे, यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे मिलेगा अबाउट फोन, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एंड्रॉयड वर्जन और आपका मोबाइल फोन जो है वो यहाँ पे इलेवन में होगा, यानी कि एंड्रॉयड इलेवन वर्जन में होगा। तो ये आपको फीचर मिल गया होगा आपके टॉर्च के अंदर। अगर आपका मोबाइल फोन इलेवन यहाँ पे इलेवन वर्जन में नहीं है, आपका यहाँ पे इलेवन वर्जन में आपका एंड्रॉयड नहीं है, तो आपको ये फीचर अभी आपको नहीं मिलेगा, ये सेटिंग आपको अभी नहीं मिलेगा। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन को इलेवन वर्जन में आपको अपडेट करना पड़ेगा। अगर आपको अपडेट नहीं मिला है तो कुछ दिनों का आपको वेट करना पड़ेगा और आपके मोबाइल फोन के अंदर इलेवन वर्जन आ जाएगा और इसे आपको यहाँ पे अपडेट कर लेना है। जैसे आप अपडेट कर लेंगे उसके बाद आपके टॉर्च के अंदर आपको ये फीचर देखने को मिल जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो ऐसे आप अपने मोबाइल फोन के अंदर अपनी टॉर्च को हाई या लो में आप यूज कर सकते हैं, कम या ज़्यादा में आप उसे ऑन कर सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।